तो नॉइज ने लॉन्च कर दिया एक और बड्स, ये है V S one zero four max. दो कलर वेरिएंट्स में मेरे पास में अवेलेबल है। तो चलिए देखते हैं इस वीडियो में कि ये कैसे हैं। इन बड्स के अंदर में आपको एक्टिव नॉइस कैंसिलेशन भी मिल जाएगा, अप टू 45 आवर्स का प्ले टाइम मिल जाएगा, कॉर्ड माइक है इसमें ई एन सी के साथ में भी, और यहाँ पे भी इसके कुछ की स्पेक्स लिखे हुए हैं। नाम इसका मैक्स है और इसमें ड्राइवर्स हैं 13 mm के। चलिए बॉक्स के कंटेंट पे सबसे पहले नजर डाल लेते हैं। पेपर वर्क मिल रहा है, स्टिकर्स है, वारंटी कार्ड है, यूजर मैनुअल है, एक और बॉक्स मिलता है, extra pair of ear tips और यूएसबी टाइप सी वाली चार्जिंग केबल। तो ये मेरे पास में सिल्वर ग्रे एक तरफ और दूसरा है रोज गोल्ड। वन हैंड से ऑपरेशन हो जाता है, इसका मतलब एक हाथ से खुल जाते हैं इजीली। आगे की तरफ में इंडिकेटर लाइट्स मिल रही हैं, बैटरी का अंदाजा हो जाएगा केस में कितनी बैटरी बची है। तो ये बड्स की लुक जो है ना, पर्सनली केस की मुझे काफी अच्छी लगी, ईजी टू कैरी हो जाता है और पीछे की तरफ में आपको बिल्कुल प्लेन डिजाइन मिल रहा है, कोई हिंज का डिजाइन नहीं है। नीचे की तरफ में आपको टाइप सी पोर्ट मिल रहा है इसे चार्ज करने के लिए। अप टू 45 आवर्स का प्ले टाइम दे देंगे आपको ये विथ चार्जिंग केस। एक बार बड्स पे भी आपको क्लोजर लुक दिखा देता हूं। तो ये सिल्वर ग्रे वाला बर्ड है, इसकी क्लोजर लुक आप देख लीजिए। पॉलीकार्बोनेट बिल्ड है, लाइट वेट है, काफी अच्छी लेफ्ट और राइट की बैजिंग मिल जाती है। और रोज गोल्ड वाले की भी क्लोजर लुक मैं आपको यहाँ पे दिखा देता हूँ, अगर आपको इन दोनों में से कोई कलर लेना हो तो देख सकते हैं। कंफर्ट की बात करते हैं सबसे पहले। कान में मैंने पहना, फिट काफी अच्छी लगी मेरे को, तो जिम में से आप पहन सकते हैं। बाकी एयर टिप अपने कान के हिसाब से चूज कर लेना। हाइपर सिंक के साथ में आते हैं, फास्ट पेयरिंग आपको मिल जाएगी, एच डी ऑडियो का सपोर्ट भी है। टच की बात करते हैं, लेफ्ट वाले से वॉल्यूम आपकी सिंगल टैप पे कम हो जाएगी, राइट वाले से वॉल्यूम जो आपकी लाउड हो जाएगी। डबल टैप करेंगे किसी बड को, प्ले पॉज कर सकते हैं ट्रैक को, राइट वाले से ट्रिपल टैप पे ट्रैक नेक्स्ट हो जाएगा और लेफ्ट वाले से ट्रैक जो है प्रीवियस हो जाएगा। चार बार टैप करेंगे किसी बड को तो यहाँ पे आपका वॉइस असिस्टेंट भी एक्टिवेट हो जाएगा। टच इसका सही तरीके से काम कर रहा है। इसमें एक्टिव नॉइस कैंसिलेशन है और ए एन सी इसका है अप टू 25 डेसिबल्स का। तो यहाँ पे आपको राइट वाले बटन को टैप एंड होल्ड करके रखना है, ए एन सी को ऑन ऑफ या ट्रांसपेरेंसी मोड पे जा सकते हैं। गेमिंग मोड है इसमें, लेकिन कितनी लेटेंसी है वो कहीं मेंशन नहीं है, और लेफ्ट वाले से गेमिंग मोड पे जा सकते हैं। अब इसका ए एन सी परफॉर्म कैसे करता है, अप टू 25 डेसिबल्स की जितनी भी नॉइस होती है ना उसको कैंसिल आउट कर देगा, उससे ज्यादा लाउड जो होती है आवाज उसको कैंसिल नहीं कर पाएगा, यानी फैन और एसी की आवाज को ये दबा देता है, उतना आपको नहीं सुनाई देगा। 13 एम एम के ड्राइवर्स है इसमें, एंड साउंड क्लैरिटी ना मुझे इसकी जो है ठीक लगी। बेस इसमें आपको अच्छा खासा मिल जाएगा, ट्रेबल भी यहाँ पे ठीक मिलता है। एयरबड की अगर मैं बात करूं तो एयरबड यहाँ पे लाउड है, तो आपको 60-70% वॉल्यूम पे जो है ना अच्छा खासा रिस्पॉन्स मिल जाएगा। डिस्टॉर्शन किसी तरह का इसमें नहीं है। दोनों एयरबड में मिला के आपको चार माइक्स मिलने वाले हैं और इसमें एनवायरमेंटल नॉइस कैंसिलेशन भी है, कॉलिंग क्वालिटी यहाँ पे अच्छी है। इसमें आपको इंस्टा चार्ज का सपोर्ट भी मिलता है जो कि नॉइस के और एयरबड्स में भी मिलता है, लेकिन यहाँ पे 10 मिनट के चार्ज पे आपको 180 मिनट का प्लेबैक टाइम मिल जाएगा, जो कि काफी अच्छी बात है। तो मैक्स के हिसाब से इसका बैटरी बैकअप तो अच्छा परफॉर्म कर रहा है। आईपी रेटिंग की बात करूं तो यहाँ पे I P x five की रेटिंग आपको इन बड्स के अंदर मिल जाती है। और ब्लूटूथ के वर्जन की बात करूं तो ब्लूटूथ का वर्जन 5.3 यहाँ पे देखने को मिलता है, जो कि अच्छी बात है। अब बात करते हैं इसके प्राइसिंग की। इसका जो लॉन्च प्राइस है वो है 1699, जो कि बाद में बढ़ जाएगा। तो ये सिर्फ इसका लॉन्च प्राइस है, कुछ ही समय के लिए रहेगा, बाद में ये प्राइस बढ़ जाएगा। एंड 1699 के हिसाब से बैटरी बैकअप आपको अच्छा मिलने वाला है एंड साउंड में आपको लाउडनेस अच्छी मिलने वाली है।
बाकी एएनसी के बारे में बता दिया, अप टू 25 डेसिबल्स का एएनसी है, तो फैन और एसी की नॉइस को जो है वो ब्लॉक कर देता है। कुछ पूछना है तो कमेंट कीजिए, अगले वीडियो में दिखाऊंगा कुछ और gadgets. फिलहाल में मैं इनको और टेस्ट करने वाला हूं, तो लॉन्ग टर्म रिव्यू के बारे में भी मैं कमेंट में आपको जवाब दे दूंगा। अगर ये वीडियो आप कुछ समय के बाद देख रहे हैं तो कमेंट करना मत भूलिएगा, ताकि मैं अपना एक्सपीरियंस आप लोगों के साथ में शेयर कर सकूँ।